हाई काईज वेल्कम बेक टो मैं हो सुगम हो और मेरे चानल पर फिर से एक बर आपको स्वागत है तो अगेन मैं आज आप लोगों के लिए एक बेट लोगों के लिए एक बहुत ही घमाकेदार एक ड्रेंट लेकर आए हूं और यकीन मानी यह प्रिंग आपका बेट 5-6 kg 1 ली लेकिन बेट गेन नहीं होता है विए उसी जपाते मोटे लोग कम खाते हैं लगे उनका बेट फिर भी डे बढ़ता रहता है तो अज मैं आपके में पॉइंट पे काम करने वाली हूं यह नहीं में पॉइंट कर ड्रिंग लेकर आए हूं कि आपका मेताबॉलिक रेट कैसे ह और एक बीक में अराम से डायेट विद इस ट्रिंग एंड लोट अवर्ट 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 आप बहुत इजी वे में 5-6 kg अपना बेट लोट कर सकते हैं और यह दिंग आपके वर्ट रेटेंशन की प्रॉब्लम पे भी काम करेगा तो जिन लोगों भी पानी पीने से काफी अच्छा ट्रिंग है एक बार ट्राइ जर्मू करिएगा और मिनिमम टेंडेस पो ट्राइग करिएगा और मुसे बहुत से लोग रिक्वेस्ट करें हैं कि प्लीज अपनी स्किन को जो भी रूटीन आप फॉलो करते हैं जो भी क्रीम आप लगाते हो और कुछ भी जो प्लीज आप लगाते हो प्लीज हमाई साथ शेयर करिए क्योंकि सब रहे हैं कि ग्लास स्किन की आप मुझे जो भी आप करते हो बहुत ही जल्दी उसका भी मैं वीडियो लेक्या होगी कि मैं इसे में क्या अप्लाई करती हूँ I think मैंने ठंड की आप लोगाती हूँ लेकि म समर्स के भी उतनी ज्यादा मैंने आप लोगाती जल्दी उसका वीडियो लेक्या हूँगी बहुत हाइटाई चीज़ें मैं नहीं अप्लाई करती हूँ I think ऐसे चीज़ें अप्लाई करती हूँ जो हल को यह आप आप कर सकता है तो टाइम को बेस नहीं करते हैं और चले चल चुकंदर लेना है यह पेसे मार्केट मेंज़ी अबलेवल एक स्पून जीरा घर में अवलेवल है और एक श्मोन ज्राइं इस्मोन अजवाईंगे ऐलादे फ्रेंड सबसे पहले ऐपको क्या करना है अद्रक और कच्छी हल्दी को अच्छे से ग्रेट कर लेना है क्यों अ बहुत अच्छे से आपकी बॉड़ी को डिटॉक्सी फाइन करेगी और फ्रेंड्स कच्ची हल्दी यकीन मानिया आपके पेट को बिल्कुल भी गरम नहीं करेगी तो कच्ची हल्दी जरूर शामिल करिए आप अपनी डाइट में और फिर इसके बाद आपको क्या करना है यह म आपके पास कोई भी मिजर्मेंट कप नहीं है तो आप अन्दाज से एक लिटर पानी को हल्का सा गुनगुना जब चड़ाने के बाद वह गरम हो जाए यानि कि जब उसमें बबल्स आने लगे तब आपको यह देखे मेरा मिजर्मेंट कप है तो आपके पास भी अगर और जब इस पानी में बबल्स आने लगे तब आप इसमें जीरा, अजवाइन, कच्छी हल्दी, अद्रग और आमला इन तीनों चीज़ों डाल के इसे ऐसे ही 20 मिनट तक छोड़ दीजे लेकिन आपको जो गयस है उसको लो पर रखना है क्योंकि हमें पानी नहीं जलाना है ह हमें इसके एक्स्ट्रैक लेने हैं पानी में तो यह देखे वाइल होने लगा है तो आप अभी टाइम नहीं हुआ है तो ढग दीजे 20 मिनट तक अब यह देखिए सब चीजों ने अपना कलर छोड़ दिया है और गैस अभी भी धीरी रखिएगा तो आपको इसमें अपना चुगंदर डालना है चुगंदर डालने के बाद आपको इसमें अनार डालना है और इसके बाद मैं इसमें दो ग्रीन टी के पाउचेस लोंगी फ्रेंड्स ग्रीन टी बहुत ही अच्छी अंटी ऑक्सिडेंट होता है तो यह भी आपके स्किन को ग्लो कर देने में बहुत ह अनार भी यह सारी चीज़े आपके बॉड़ी में बढ़ाएगी जो आपके स्किन पे साफ दिखाई देगी तो अभी आपको फाइफ मिनट तक इसे ऐसे ही रखना है इसके बाद आप इसको कांच के बतर में ही रखिएगा और आप इसे तीन दिन तक स्टोर कर सकते हैं और फ् बहुत ही अच्छा आपका वेट लॉस करेगा और इसकिन पर बहुत ही अच्छा ग्लो भी देगा और जैसा भी हो आप मुझे इसका रिव्यू जरूर बताएगा तो फ्रेंड्स देखा इस ब्रिंग को बनाना कितना असान है हर चीज आपके घर में अप्रेबल है और रेसि तो लिएक ने वीडियो किसा अपके निया बाइ